अमारा विडियो नी नवी नवी अप्डेट मेरवा माटे सब्स्वाइब करो अमारी चेनल मुद्रालेक डिजितल एजुकेशन नमस्कार विद्या थिमित्रो मुद्रालेक डिजितल एजुकेशन मा आपसो विद्या थिमित्रोनू हार्दिक स्वागत छे दोरन नव विशे विग्णान जेमा प्रक्राण त्राण छे बराबर परमानू अने अनू ओ आजनों आपनों प्रस्ण छे एक प्रक्रिया मां 5.3 ग्राम सोडियम कार्बोनेट 6 ग्राम इथेनोईक एसिड अडलेके एसिटिक एसिड साथे प्रक्रिया पामें छे यादरग्जो विद्यार्थिमित्रो आपने आगणना लेक्चर नी अंदर जे प्रस्ण समझ्याता बराबर से दड़ संचैना नियम एमा निश्चित प्रमान नो नियम अतो ने दड़ संचैनो नियम अतो लेवो जिर आही पात आप बण्ने नीयम मों आप बण्ने नीयम हो छे ने आईया आपने प्रेक्यिकल करवा ना छे एड़ों के राशानिक प्रक्रिया नी अंदर आपने जो युत्तू दर्श확 के नीयम मां के जारे बे पदार्थ नी वच्चे राशानिक प्रक्रिया थाई अने बन्ने पदार्थों एक बिजा साथे जोडाई अने पची कोई नवो पदार्थ निर्मान पामे छे नवो पदार्थ बने छे तो दर छे एनू सरक्षन थाई छे अदले के पेला जेतलू दर ओई छे राशानिक प्रक्रिया पेला एतलू दर राशानिक प्रक्रिया पच्छी होई चे तो आज ये दढ़ संचैनो नियम छेने एनू आपना ये प्रेक्तिकल करुवानू छे औने एना माट्या ये बे पदार्थो लेवा माईवा छे एक सोडियम कार्बोनेट छे मराबर 5.3 ग्राम लिदो छे औने इथे नोईक एसिद छ 6 ग्राम लिदो छे आप बनने वचे राशानिक प्रक्रिया थावानी छे औने पच्छी आपने अंतमा जोवानू छे राशानिक प्रक्रिया थाई गया बाद जे नवा पदार्थो नू सर्जन थासे नवा पदार्थो बन से तो एनू दर केतलू होई तो आप बे ग्राम sodium ethenoid, अधले के sodium acetate, बराबर आत्रावन वस्तु बन से, बे वस्तु ओ साथे राशायनिक प्रक्रिया थाई, अने तमने उगिदू के दर्शावो, के आ उलोकनो द्रवियो संचाईना नियमनु समर्थन करेचे, अने तमने गिदू से आ राशायनिक प्रक्रिया थाई आत्रावियो संचाईना नियमनु पालन थाई शे, समर्थन थाई शे, अतले के पालन थाई शे, चालो साबित करिये, तो जो वो नीचे तमने आई पूछे, एने टू सी ओ तरी, एतले सोडियम कार्बोनेट, बराबर चे, प्लोस एनी राशायनिक प्रक्रिया थाई शे, इ इथेनोइड छे, कार्बन डायोकसाइड छे, राशायनिक सुत्र याद राखवा मित्रो जरूरी नथी, अने पानी छे, कानके आपने मात्र एज समझू छे, के पेला आप बन्ने पदार्थोनू दोल हतू, तो के तलू हतू, तो के प्रक्रिया को, अवे खास याद प्रक्रिया को अट लेके, तमें जोई सकोषो, के काई तीर छे, बराबर, तीर नी बे बाजू ओछे, एक तो तमारो डाबो आथ ए डाबी बाजू, अने डाबी बाजू हमेशा प्रक्रिया को लखाई, आ सोडियम कार्बोनेड अने बिजू इथेनोइक एसिद, ए बे प् प्रक्रिया थाई, अने जे काई नवी वस्तुओ बन छे, नवी वस्तुओ नू निर्मान थाशे, एने निपज केवाई, निपज अटले परिनाम, जेमके सोडियम इथेनोइड कार्बन डायोकसाइड अने पानी, ए निपज मा आउँ छे, त्रण वस्तुओ बने छे आई प्रक्रिया थाई, अने जे त्रण निपज बनी छे, एनू कूल दर जोओ, तो के निपज नी अंदर छे सोडियम इथेनोइड, तो एनू जे दर छे 8.2 ग्राम रकम आईपू छे, बराबर, त्यार पची 0.9 ग्राम छे, ए कोन छे, तो के कार्बन डायोकसाइड अने, पान चे, अने 2.2 ग्राम जे शे, ए कार्बन डायोकसाइड छे, आतने इनू टोटल मारो तो केतलू थी दो क्या, 14.3 ग्राम, एनू अर्थे थाई छे, विद्यार्थी मित्रो खास याद राको, कोई पन राशानिक प्रक्रिया होए, ए राशानिक प्रक्रिया मां कदाज गमे ए एतला दड मां भागली दो से, एतलू ज निर्मान निपजोनू था से, पर आबर, एन थी वधू पन नी थाई, एन थी ओछू पन नी थाई, तमें जोई सको के 14.3 ग्राम से प्रक्रिया कोनू दड छे, तो जे निपज बईनी, जे वस्तु बनी से, एनू दड पन केतलू से 12.3 ग्राम से, आम तमें जोई के प्रक्रिया कोनू दड इस इक्वल टू निपजोनू दड, आब नने समान छे, जे सुचवे छे, के आ उलोकन द्रविय संचैना नियमनू समर्थन करे छे, अले के पालन करे छे, अवे त्यार पछी आपने बिजो प्रस्ण जोईशु बराबर 12.1 ग्राम आठना प्रमान मा जोडाई छे, जो 3 ग्राम हाइड्रोजन वाईउ साथे संपून प्रक्रिया करावा माटे ओक्सिजन नो जथो के तलो जोशे, अम्मेशा याद राखो विद्यार थी मित्रो, आ दुनियानू कोई पन संयोजन होई, ये पानी होई, मि संयोजन होचे ने, कोईने कोई तत्व थी, कोईने कोई पदार्त ना जोडावा थी, राशायनिक प्रक्रिया थी बहिना छे, अने राशायनिक प्रक्रिया हमेशा निश्चित प्रमान माज थाई छे, मन था एतला प्रमान मा राशायनिक प्रक्रिया थती नथी, कानके संयो पाणी प्रमाल मां जोड़ाई छे पाणी येक एउज सयोजन छे पाणी मां हाइड्रोजन ये ओक्सीजन गुणोतर केतलो होई एक जे माठाज होई तम्हें दुनियानू गमेते जग्या ये थी पाणी लाओ ये गटरनू पाणी होई तो बले मिनरल वोटर होई तो बले अन तम्हें नव ग्राम पाणी लेए वोई नव ग्राम पाणी अन्ने तम्हें विभाजन करो हाइड्रोजन ये ओक्सीजन मा तो तम्हें एक ग्राम छे ये ओक्सीजन मर्षे नव ग्राम पाणी मात्र केतलो होई एक ग्राम ये पाणी गमियेनू होई गटरनू वोई तो बले अन्य समुद्र नो वह तो भले, निसे अंधित पानी वह तो पन भले, एक ग्राम ज हाइडरोजन मड़शे, और मदिधिन सामे ऑक्सिजन केतलो तमने मड़शे तो कि सो ऑक्सिजन ने आठ ग्राम मड़शे, अवे तमने एम की दूख, अवे मारे जो three ग्राम हाइडरोजन मे तो यहां oxygen 8 gram छे, तो यहने पन आपने केतलो करो पड़े? 3 गनो, ready? ता यह तमें जोई सको छो, 1 gram oxygen माटे केतलो, 1 gram hydrogen माटे oxygen केतलो जोगे? तो के 8 gram जोगे? तो अवे 3 gram hydrogen माटे तो के गुणिया 3 गनो करो पड़े, तो आट तेरी ने 24 gram बराबर तमें oxygen लेशो, तो राशानिक प्रकृया थासे औने पानी बनी जासे अगर थार्ण आव्वे ट्यार पच्षिनो जे प्रस्णो जे दस्मो यहनी वाद करिये दाल्टन ना परमानिय सिद्धान्त नी कई अभी धार्न द्रव्य संचेना नियमनु परिनाम छे तमें जुव, के दाल्टन छे, यह चो अभि धार्नाओ आ बहुए अट, अगावना वीडियो लेक्चर मा समझावी यही खुब अगत्य नीजे दाल्त ने पर्मानु ने जोयो नोतो, पन चता पन पर्मानु वीशे केतलिक धार्णाओ, केतलिक कल्पनाओ आपोताना मनमा बांदी हती sati तो यह कई धार्ना चे तो द्रव्य नू सर्जन के विनास थाई सकतो नथी तमें जोयूने राशानिक प्रक्रिया मामना के प्रक्रिया कोनू कूल दड़ आने निपस नू कूल दड़ केतलू होतू समा नतू एनो मतलब सुथियो तो के नथी कोई नवू दड़ उत्पन धात अथवा तो ज爵काई दड़ आपनू हतू ये दड़ नू नू तो विनास्थियो जो दड़ नू विनास्थियोत तो सुथाथ तो एनो अपने जी निपस मेडी ने ओची मड़त अथवा तो मानीलियो के नवुद दढ उत्पन थयू ओत राचानिक प्रक्रियामा तोसुँ थाच तो के निपस जे आपने मेडी बरोबर जे एवधी जाथ मूड दढ करता अबिधारणा चे द्रविय संचे इना नियम नुँ परिणाम छे तो आपने वादकरी डालतन ना परमानिय सिधान्त नी अबिधारणा नी अबिधारणा नियम नुद्रालेक डिजिटल एजुकेशन ने सबस्क्राइब करो लाइक करो अने वधुने वधु शेर करो आ उपरांत अमरा डिजिटल एजुकेशन ना माध्यमों नो परिछे कराऊ तो प्ले स्टोर मा अग्यार बार कॉमर्स गुरू नामे एप्लिकेशन छे आ उपरांत एफबी अने इंस्टामा पन मुझालिक डिजिटल एजुकेशन नामे पेज चाले छे थेंक यू कम अगें बेस्ट अफ लग